हेलो दोस्तों, सो इस वीडियो में हम बात करेंगे ऑनलाइन एंड Offline Training के बारे में। तो जैसा कि हमारा स्कूलिंग है इंडिया के अंदर, तो हमें सारी चीज़ें ऑफलाइन ही पढ़ाई गई हैं और हम जो लाइक जो जनरेशन अभी स्कूलिंग की हुई है या फिर जो अपनी जॉब सर्चिंग के लिए कुछ कोर्सेज कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल क्लाउड कंप्यूटिंग या फिर C C N A, M C S A, मतलब whatever training you are doing, so उसमें क्या है कि हमें आदत नहीं है ऑनलाइन पढ़ने की। लेकिन जो भी अभी सिनेरियो हुआ है, जो लेटेस्ट सिनेरियो हुआ है, उसकी वजह से क्या हुआ है कि लोगों ने Online Training जो है ट्रेंडिंग पे है, लोग Online Training दे रहे हैं और सब कोई Online Training भी करना चाहते हैं, ठीक है। लेकिन कुछ स्टूडेंट्स हैं जिनको प्रॉब्लम हो रही है Online Training में भी कि वो उस तरीके की नॉलेज गेन नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि उनको आदत है सामने से समझने की और एट द सेम मोमेंट उनको क्वेश्चंस पूछने की, राइट। तो यहाँ पे जो ऑनलाइन और Offline Training की मैं बात कर रहा हूँ, तो अभी तो शायद कुछ जगह पे Offline Training स्टार्ट हो गई है। तो पहले हम बात करते हैं ऑफलाइन के बारे में। तो Offline Training अगर आपके आसपास कोई अच्छी जगह पे है, जगह है जहाँ पे Offline Training आपको मिल रही है और आपको लगता है कि हाँ मैं वहाँ पे कुछ सीख सकता हूँ, जो टीचर है, जो ट्रेनर है वो आपको समझा सकता है, तो आप वहाँ पे Offline Training ले सकते हैं। क्योंकि Offline Training में क्या आपको एक बेनिफिट मिलता है कि जब आप क्लासेस लेने जाते हैं तो पहली बात तो अगर आप वर्क होम वर्कआउट कर होमवर्क करके गए हो तो फिर जेन्युइन सी बात है कि आपको चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आएंगी। और दूसरी चीज़ें होती है कि जब आप कुछ कोचिंग ले रहे हैं उस टाइम पे एट द सेम मोमेंट आपको कोई भी मतलब क्वेश्चन आता है माइंड में, जैसे कोई भी समझा रहा है आपको, नोट करवा रहा है, तो वहाँ पे आप एक लाइव क्वेश्चन पूछ सकते हैं और आपके साथ एक ऑडियंस बैठी होती है, जो ऑडियंस इन द सेंस आपके क्लासमेट्स बैठे होते हैं, तो कोई ना कोई आपको कुछ ना कुछ आइडिया देता है और कुछ ना कुछ लर्निंग होती है, वहाँ पे गैदरिंग होती है, आप आइडियाज शेयर करते हैं, तो उसका एक अलग बेनिफिट है ऑफलाइन का। बट अब वही बात आती है कि ऑफलाइन में आपको कुछ पेमेंट भी पे करनी पड़ती है, जो कि सबके लिए पॉसिबल नहीं है, क्योंकि कुछ जो बंदे हैं या फिर जो भी स्टूडेंट्स हैं, कुछ हैं कि न्यू एकदम मतलब स्कूलिंग की है, कॉलेज से वो पास आउट हुए हैं, उनके पास पैसे नहीं हैं, वो पेरेंट्स से पैसे नहीं लेना चाहते, या कुछ है भाई जो ले लेते हैं उनका अच्छा होता है, उनका अलग ही बात है। तो लेकिन मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ जो अरेंज नहीं कर सकते अपनी Offline Training, तो उनके लिए फिर एक ही मात्र ऑप्शन है ऑनलाइन। अब ऑनलाइन में क्या चीज़ें हैं मैं आपको बताता हूँ। देखो ऑफलाइन यार पेड होती है, तो आपका अगर है आपके पास पैसे तो आप ऑफलाइन ले लीजिए। और दूसरी बात ये कि कोई ट्रैप में ना फंसे कि ये कोर्स भी आप साथ में ले लो, 2000 का डिस्काउंट हो जाएगा, 3000 का डिस्काउंट हो जाएगा, तो वो थोड़ा सा वहाँ पे आप चूज ही रहिएगा और जिस चीज़ के लिए आप जा रहे हो वही गेन करना, ठीक है। अपना टाइम वेस्ट मत करना। सजेशन मेरा यही है कि आपके अगर आसपास कोई अच्छा मिलता है तो आप जा सकते हैं। बस वही है कि अगर आपको आप, आप कैपेबल है पेमेंट देने के लिए, आप उसकी फीस देने के लिए कैपेबल हैं। फिर दूसरा जो सिनेरियो ऑनलाइन के अंदर, अब अगर आपके पास पैसे नहीं है तो आपके पास एक ही ऑप्शन बचा दैट इज़ ऑनलाइन. अब ऑनलाइन में क्या है वो मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ कि कुछ यूट्यूब चैनल्स पे, कुछ यूडमी वगैरह पे किन्होंने कोर्सेज बनाए हुए हैं, वो एक सीधे लाइन बाय लाइन कोर्सेज हैं। मतलब किसी ने ट्रेनिंग बना दी तो वो सिर्फ एक लाइक सेंडर या आप ये कह सकते हो इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर, ठीक है, वो एक आपको सिर्फ इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करा, you you don't have any option to ask any questions. अब चैट पे आप कर रहे हो लेकिन वो मज़ा नहीं है ना कि जो आप एक सामने कोई टीचर, कोई ट्रेनर आपके सामने बैठा हुआ है, आप उससे पढ़ रहे हो, तो उस पर आप at the same moment question put up करते हो और वो आपके डाउट्स क्लियर करता है, तो वो एक अलग ही लेवल की लर्निंग होती है। अब ऑनलाइन में क्या है कि आप जो चीज़ें वो पढ़ा रहा है, जो चीज़ें आप देख रहे हो, वही चीज़ें आपको समझ में आ रही है। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन आता है या तो आप उसको अप्रोच करते हैं या फिर आपको रिप्लाई मिलता है या फिर आपको ही वो क्वेश्चन अपना ढूंढना पड़ता है, एक्सपेरिमेंट करना पड़ता है। तो ये सिनेरियो होता है Online Training में। फिर दूसरी जो आजकल ट्रेंडिंग में चल रही है ऑनलाइन का जो पार्ट है, जैसे कोई उसमें दो पार्ट आ जाते हैं, मतलब फर्स्ट ऑनलाइन में हो गया किसी ने अपनी सीरीज बनाई हुई है, किसी ने अपनी ट्रेनिंग बनाई हुई है, that is one. And second जो है कोई ट्रेनर ने अपनी ट्रेनिंग वीडियो बनाई है, जैसे आजकल चल रहा है यूट्यूब पे डाल देते हैं, फिर उनको वो बाद में हटा देते हैं ताकि कस्टमर पे करे और उनको खरीदे, ठीक है। तो उसके अंदर भी दो सिनेरियो आते हैं। द फर्स्ट वन इज कि वो अपनी कुछ ट्रेनिंग्स बनाते हैं और कुछ उनकी जो होती है लाइव लाइव ट्रेनिंग्स वीडियो, मतलब कोई वो किसी को पढ़ा रहे थे और उन्होंने अपने सेशंस रिकॉर्ड कर लिया, वहाँ पे जो क्वेश्चंस उस बंदे ने पूछा हुआ है वही उन्होंने आंसर दिए हुए हैं, तो वो एक थोड़ा सीखने में वहाँ पे थोड़ा सा आइडिया हो जाता है कि दूसरा कोई क्वेश्चन पुट अप कर रहा है और आप उसको आपको उसकी भी नॉलेज हो रही है, तो वो भी एक अच्छी लर्निंग है, राइट। और कुछ जो है ऑनलाइन ट्रेनर्स जो है उन्होंने अपनी वीडियो बनाई हुई है, वो वन ड्राइव के थ्रू या फिर गूगल ड्राइव के थ्रू आप, आप लोगों को सेल कर रहे हैं two thousand, one thousand, three thousand में और इवन टेन थाउजेंड में ट्रेनिंग सेल हो रही है। तो आपको वहाँ पे ये देखना है कि जो ट्रेनिंग सेल हो रही है वो कैसी है, मतलब वो एक स्क्रिप्टेड है या फिर मतलब अच्छे से बनाई हुई ट्रेनिंग है या फिर वो किसी क्लासरूम की रिकॉर्डिंग ट्रेनिंग है, मतलब किसी ने ट्रेनिंग दी है बस उसने अपनी रिकॉर्ड मार रखी है और वो आपको बस बेच रहा है। तो वो भी बहुत सारे वहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट करती है कि आपको कौन सी ट्रेनिंग लेनी चाहिए। और भाई पहली बात यह है, पैसे की हम बात करते हैं, अब पैसे नहीं है आपके पास तो जो जहाँ से जो जैसा ज्ञान मिल रहा है फ्री ऑफ कॉस्ट आप वही लीजिए। हाँ, जो चीज़ ऐसा नहीं है कि फ्री वाले भी गलत पढ़ाया है किसी ने या नहीं है, बस ये होता है फ़र्क इतना होता है कि जैसे अपनी मैं बात करूँ, कुछ ट्रेनिंग बीच में छुटी हुई है, सी सी एन ए बीच में छुटा हुआ है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो मतलब पूरी नहीं है। तो वही सेम सिनेरियो होता है भाई, फ्री में कोई भी अपना टाइम इन्वेस्ट नहीं करता है, राइट। अब किसी के पास टाइम होता है, किसी के पास नहीं होता है। भाई जिसके पास टाइम होता है वो ट्रेनिंग पूरी करा देता है, अब जिसके पास नहीं होता है वो नहीं करा पाता है, वो दूसरी चीज़ों में भागता है या जो चीज़ उसके सामने होती है वो उसको कवर करता है, राइट। तो यही सारी प्रॉब्लम्स हैं जहाँ पे आपको फेस करनी पड़ती है, लेकिन कुछ कंटेंट आपको अच्छा भी मिल जाएगा, बट जब आप फ्री की बात करते हो तो आपको कंटेंट टुकड़ों में मिलता है। मतलब मेरे चैनल पे आपको कुछ मिल गया, दूसरे चैनल पे आपको कुछ मिल गया, तीसरे चैनल पे आपको कुछ मिल गया, तो आप उस तरीके से वो अपने ट्रेनिंग को जोड़ तोड़ के आप अपनी नॉलेज गेन कर सकते हो और उसके बिहाफ पे आपको जॉब भी मिल सकती है। ऐसा कोई इशू नहीं है, क्योंकि डिपेंड करता है आपके इंटरव्यू में और इंटरव्यूअर जो आपसे क्वेश्चंस पूछता है वो आप आंसर कर पाते हो कि नहीं कर पाते हो। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप अगर सी सी एन ए की मैं बात करूँ, आपको ज़रूरी नहीं है कि पूरा वन टू लेके हंड्रेड तक का सी सी एन ए आपको आना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। वो डिपेंड करता है एट द मोमेंट कि आपका इंटरव्यूअर जो है आपसे कौन से क्वेश्चंस पुट करता है, वो सारी चीज़ें मैटर करती हैं। तो आपकी चॉइस है कि ऑनलाइन जब पैसे नहीं है तो भाई ऑनलाइन आपको अपना टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा, आपको ट्रेनिंग्स जो है अपने आप पे मेहनत करनी पड़ेगी। फिर ऑफलाइन अगर आपके पास मनी है एंड अफोर्ड कर सकते हो आप तो ऑफ ऑफलाइन ले सकते हो, वहाँ पे किसी ट्रैप में ना फंसे और ज़रूरत से ज़्यादा अपने पैसे ना खर्च करें। जिस काम के लिए आप जा रहे हो उसी काम को आप हंड्रेड परसेंट गेन करें, यही मैं आपको कहना चाहूँगा। और जो थर्ड वाला ऑप्शन है, जो ऑनलाइन में सेकंड ऑप्शन है कि वहाँ पे आपको सैंपल वीडियोस आप लीजिए एंड पहले सैंपल वीडियो लीजिए, दो तीन चार जो भी हैं, और उनको देखिए कि अगर आपको समझ आ रहा है, आप कैपेबल हैं कि आपको लग रहा है कि आपको जेनुअनली कुछ नॉलेज मिलेगी, और वहाँ पे प्लेलिस्ट लीजिए उससे कि कित, कितनी वीडियो मिल रही है। और जो जो प्लेलिस्ट में अगर हंड्रेड वीडियोज़ हैं, टू हंड्रेड वीडियोज़ हैं, तो आप वो उसको ओपनली बोलिए कि मेरे को अगर टू हंड्रेड वीडियो यहाँ पे लिखा हुआ है तो टू हंड्रेड वीडियो ही मेरे को चाहिए। वो क्या करते हैं कि हंड्रेड वीडियो आपको दे देंगे, बोल देंगे दस दिन बाद दे देंगे, पाँच दिन बाद दे देंगे, और वो देते नहीं, और आप कॉन्टैक्ट करोगे वो स्विच ऑफ कर देंगे अपना फ़ोन, आपको ब्लॉक कर देंगे। तो प्लीज़ इस तरीके की ट्रैपिंग में ना फंसे, अपनी चीज़ें क्लियर करें तो ही आपके लिए बेनिफिट है। So thank you so much guys for watching this video. Have a good day. Bye bye.